तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है mini attempt e classes channel पर। तो जैसा कि आप जानते हैं, मैं रेगुलरली आपको एनाटॉमी फिजियोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस आप चैनल पर रेगुलर प्रोवाइड करता हूं। ये वीडियोस चाहे कोई स्टूडेंट NEET अपीयरेंस हो, चाहे कोई भी स्टूडेंट नर्सिंग का कोर्स कर रहा हो, Medical का कोर्स कर रहा हो या करने की सोच रहा हो, उन सब के लिए ये इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। तो हर बार की तरह आज क्लास शुरू करने से पहले एक प्यारे से थॉट के साथ में हम क्लास शुरू करते हैं। तो वो आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, कड़ी मेहनत, ध्यान से सुनिएगा, कड़ी मेहनत आपको वहां पहुंचा देती है, कड़ी मेहनत आपको वहां पहुंचा देती है जहां अच्छी किस्मत शायद आपको पहुंचा दे। इसमें एक शायद वर्ड आया है, उसका बड़ा ही महत्व है कि शायद किस्मत आपको अच्छी जगह पहुंचा सकती है, आपके लक्ष्य को प्राप्त करा सकती है, लेकिन कड़ी मेहनत के सामने किस्मत भी कुछ नहीं है। अगर आपने कड़ी मेहनत के साथ में अपने लक्ष्य को पाने के लिए अपने आप को झोंक दिया, अपने आप को तैयारी में लगा दिया, तो आप हंड्रेड परसेंट अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। ऐसा हो सकता है कि आपको किस्मत से भी मिल जाए, लेकिन किस्मत कुछ नहीं होती, सब कुछ हमारी मेहनत होती है, हमारी कड़ी मेहनत होती है। ठीक है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं heart के बारे में, जो आपको आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। heart बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इजी टॉपिक है, जो इजीली आपको समझ में आ जाएगा। तो ध्यान से सुनिएगा, heart क्या है। heart को हिंदी में हम हृदय नाम से जानते हैं। जो यूपी बोर्ड के स्टूडेंट है वो हृदय के नाम से जानते होंगे, और जो सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड के हैं वो heart के नाम से ही जानते होंगे। ठीक है, तो heart क्या है? It is a hollow muscular organ situated in mediastinum. ये क्या है heart? एक हॉलो, हॉलो मीन्स खोखला, मसल्स का बना हुआ, मसल्स माने जानते हैं आप, मांसपेशियां, तो मांसपेशियों का बना हुआ एक ऑर्गन है, एक अंग है, जो हमारी बॉडी के अंदर पंपिंग ऑफ ब्लड के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। किसके लिए जरूरी होता है? पंपिंग ऑफ ब्लड के लिए, हमारी बॉडी में ब्लड को फेंकने के लिए जरूरी होता है। और ये मीडियास्टाइनम में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? मीडियास्टाइनम में। तो ये मीडियास्टाइनम जो वर्ड है उसका मतलब क्या है? मीडियास्टाइनम का मतलब है the space between sternum, vertebra and lungs. ये एक ऐसा स्पेस है, मीडियास्टाइनम एक जगह का नाम है, एक स्पेशल जगह का नाम है जो थोरेसिक कैविटी में पाई जाती है। थोरेसिक कैविटी क्या? ये हमारी जो चेस्ट वाला रीजन है उसे हम थोरेसिक कैविटी कहते हैं। उस थोरेसिक कैविटी में दोनों lungs के बीच में वर्टिब्रा के, थोरेसिक वर्टिब्रा के सामने और स्टर्नम के पीछे की तरफ जो एरिया होता है, जो जगह बनती है, उसे हम मीडियास्टाइनम कहते हैं। क्या कहते हैं? मीडियास्टाइनम। दोबारा से सुनिएगा, मीडियास्टाइनम एक ऐसी जगह है जो थोरेसिक कैविटी में दोनों lungs के बीच में, दोनों lungs के बीच में रिब्स और स्टर्नम के पीछे और थोरेसिक वर्टिब्रा के सामने की तरफ ये बनती है। इसके बिल्कुल मिड में, बीचों बीच में हमारा heart होता है। आप नीचे डायग्राम में देख भी सकते हैं, एक छोटा सा डायग्राम है, प्यारा सा डायग्राम है, उसमें आप देख सकते हैं मीडियास्टाइनम में हमारा heart रखा हुआ है। चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं जर्नल फीचर्स के बारे में। heart के जर्नल फीचर्स, कुछ फीचर्स हैं जो heart के, जैसे लेंथ हो सकती है, शेप हो सकती है, साइज हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे heart के शेप के बारे में, ठीक है। heart का शेप कैसा होता है, हर ऑर्गन का कोई स्पेशल शेप है, ऐसे ही हमारा heart कोन शेप का होता है। किस शेप का? Cone shape. Cone shape means आपने कभी आइसक्रीम खाई होगी कोन वाली, तो उसी की कुछ कुछ मिलती जुलती आकृति का होता है, पिरामिडल आकृति हम कह सकते हैं। और बंद मुट्ठी के आकार, इसमें लिखा हुआ है ब्रैकेट में like close fist. Close fist का मतलब होता है बंद मुट्ठी की आकृति का, ठीक है, याद रहेगा। तो heart की शेप होती है कोन शेप और ये क्लोज फिस्ट माने बंद मुट्ठी की आकृति का होता है। अब बात आती है इसकी साइज की, तो heart का साइज होता है 12 सेंटीमीटर लॉन्ग, 9 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई होती है माने ब्रेथ, और 6 सेंटीमीटर इसकी मोटाई होती है। जो थिकनेस है, वॉल्स की जो थिकनेस है वो 6 सेंटीमीटर होती है। तो 12 इंटू नाइन इंटू सिक्स ये इसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई हो गई, ठीक है। फिर बात करेंगे हम लोकेशन की, तो जो heart है उसकी लोकेशन होती है मिड मीडियास्टाइनम। अभी मीडियास्टाइनम मैंने आपको बताया था क्या है, एक ऐसी जगह है थोरेसिक कैविटी में जहां पर heart उपस्थित होता है, ठीक है। उसके बिल्कुल बीचों बीच में है, मीडिया, मीडियास्टाइनम के बिल्कुल बीच में, मिड में हमारा heart सिचुएटेड होता है, बिटवीन 2 टू 6 रिब्स। याद रखिएगा, इसको मैंने हाईलाइट भी किया है, 2 से लेकर के छठवीं रिब्स के बीच में। कहां से? दूसरी से लेकर के छठवीं रिब्स के बीच में, याद रहेगा। नीचे आप डायग्राम में देख सकते हैं हमारा heart दूसरी और छठवीं रिब्स के बीच में, दोनों लंग्स के बीच में मिड मीडियास्टाइनम में प्रेजेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा स्ट्रक्चर ऑफ heart के बारे में। अब हम बात करेंगे heart की संरचना के बारे में, उसकी स्ट्रक्चर के बारे में। वैसे तो हम heart की स्ट्रक्चर में 5 चीज़ों की स्टडी करते हैं, लेकिन आज मैं आपके सामने स्टडी करूंगा 3 चीज़ों की। जो 5 में से 3 चीज़ों के बारे में आपको डिस्कस करूंगा, बाकी की ओरली मैं आपको सारी डिटेल समझा दूंगा वीडियो के एंड में। तो इसलिए बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको heart के बारे में पूरी जानकारी, पूरा लेक्चर आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले स्ट्रक्चर ऑफ heart में हम जो 3 मेन चीज़ें उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। पहला हम पढ़ेंगे लेयर्स के बारे में, दूसरा हम पढ़ेंगे चैम्बर्स के बारे में, और तीसरा हम पढ़ेंगे वाल्व्स के बारे में। पहला लेयर के बारे में, दूसरा चैम्बर्स और तीसरा वाल्व। तो नीचे जो साइड में आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, उस डायग्राम में मैंने आपको चारों चैम्बर और लेयर्स और वाल्व, ये सारी चीज़ें दिखाने की कोशिश की है। तो चलिए अब एक एक करके इन पर डिस्कस करते हैं। तो आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा लेयर्स ऑफ heart. Heart के अंदर जो लेयर्स उपस्थित होती हैं, जो जो परत, जो जो लेयर्स heart के अंदर पाई जाती हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो heart के अंदर तीन लेयर्स होती हैं। कितनी लेयर्स होती हैं? There are three layers present in the heart. Number one pericardium. Number one कौन सी होती है? पेरिकार्डियम, जो कि बाहरी परत होती है, आउटर लेयर होती है। दूसरी होती है मायोकार्डियम, मायोकार्डियम जो कि मिडिल लेयर है, और तीसरी है एंडोकार्डियम जो कि इनर लेयर है। तो नाम क्लियर होने चाहिए आपको कि आउटर लेयर को हम पेरिकार्डियम कहते हैं, मायोकार्डियम मिडिल लेयर को कहते हैं और एंडोकार्डियम हम इनर लेयर को कहते हैं। याद रहेगा, नीचे आप डायग्राम में देख सकते हैं, मैंने आपको यहाँ पर डायग्राम दिखाने की कोशिश की है कि पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम किस तरीके से अरेंज होती हैं। अब एक एक करके हम इनके बारे में बात करेंगे, लेयर्स ऑफ heart के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पेरिकार्डियम के बारे में। पेरिकार्डियम क्या होती है, ठीक है। तो पेरिकार्डियम क्या होती है? It is the outermost layer of the heart. यह heart की आउटर मोस्ट सबसे बाहरी परत होती है। It is also two types. याद रखिएगा पेरिकार्डियम भी दो तरह की होती है। भाई heart की लेयर है तीन, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। लेकिन पेरिकार्डियम जो लेयर है वो दो होती हैं। कौन कौन सी? एक होती है फाइब्रस पेरिकार्डियम और एक होती है सीरस पेरिकार्डियम। याद रखिएगा पेरिकार्डियम दो हैं, एक है फाइब्रस पेरिकार्डियम, एक है सीरस पेरिकार्डियम। तो फाइब्रस और सीरस दोनों ही पेरिकार्डियम किन किन चीजों से, किन किन टिश्यू से मिलकर के बनी हुई है हम पढ़ेंगे। तो it is the made up of elastic comma connective tissue. ये किससे मिलकर के बनी हुई होती है? इलास्टिक फाइबर्स से और कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर के बनी हुई होती है। और जहां कनेक्टिव टिश्यू आ जाए उसका मतलब है प्रोटेक्शन करना, क्योंकि कनेक्टिव टिश्यू का उदाहरण होता है फाइब्रस टिश्यू, इसीलिए इसको हमने कहा गया है फाइब्रस मेम्ब्रेन होती है ये, ठीक है। और साथ में ये प्रोटेक्शन भी देती है, बचाव करने का काम करती है, हमारे heart में जो आघात है, बचाव है, उसका काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट है सीरस पेरिकार्डियम। दूसरी लेयर है सीरस पेरिकार्डियम। ये क्या है? It is the serous double membrane of the heart. ये डबल लेयर मेम्ब्रेन होती है। जो सीरस पेरिकार्डियम है वो डबल लेयर मेम्ब्रेन होती है। और इस मेम्ब्रेन की खासियत ये है, ये मेम्ब्रेन लगातार एक फ्लूइड सीक्रेट करती है, एक फ्लूइड निकालती रहती है। उस फ्लूइड का नाम होता है पेरिकार्डियल फ्लूइड। क्या नाम होता है उसका? Pericardial fluid. नोट कर लो इस बात को, पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं उसे। और पेरिकार्डियल फ्लूइड एक जगह में भरा हुआ होता है, एक स्पेशल स्थान पर भरा हुआ होता है, उसे हम पेरिकार्डियल सैक कहते हैं। और वह पेरिकार्डियल सैक सीरस जो पेरिकार्डियम है उसके पास में बनता है, उसके द्वारा बनता है, क्योंकि सीरस मेम्ब्रेन दो होती हैं, एक पैराइटल एक विसरल। तो जब पैराइटल और विसरल दोनों ही मेम्ब्रेन जुड़ी हुई होती हैं तो उनके बीच में गैप बनता है, उसे हम पेरिकार्डियल सैक कहते हैं। उसके अंदर ये फ्लूइड भरा हुआ होता है, पेरिकार्डियल फ्लूइड, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं सेकंड लेयर के बारे में जिसका नाम है मायोकार्डियम। मायोकार्डियम क्या है? It is the middle layer of the heart. It is middle layer of the heart. It is composed of cardiac muscles. Myo नाम से ही क्लियर हो रहा था कि मायो मीन्स होता है मसल। तो ऐसी लेयर, heart की ऐसी परत जो बीच में पाई जाती है, मिडिल लेयर है, और ये स्पेशल मसल से मिलकर के बनी हुई होती है जिनका नाम है कार्डियक मसल। नोट कर लीजिए, मायोकार्डियम कार्डियक मसल से मिलकर के बनी हुई होती है और जो कार्डियक मसल हैं वो स्पेशलाइज्ड मसल होती हैं। याद रखिएगा, स्पेशलाइज्ड मसल होती हैं जो ओनली heart में प्रेजेंट होती हैं, सिर्फ और सिर्फ heart में प्रेजेंट होती हैं। लगभग 95% heart के अंदर कार्डियक मसल्स ही पाई जाती हैं, याद रहेगा। और जो मसल्स हैं मैं आपको बता दूं, तीन प्रकार की हमारे शरीर में मसल होती हैं। एक होती है सबसे पहली स्केलेटन मसल, दूसरी होती है कार्डियक मसल और तीसरी होती है smooth muscle. Skeleton muscle voluntary होती है, वॉलेंट्री मीन्स हमारी इच्छा से काम करती हैं। दूसरी कार्डियक मसल, ये स्पेशल होती हैं जो heart में पाई जाती हैं, अभी अभी हमने जो डिस्कस किया है। और तीसरी होती हैं स्मूथ मसल जो हमारे ऑर्गन्स में पाई जाती हैं। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम इसका उदाहरण हो सकता है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सबसे अच्छा उदाहरण है जिसमें स्मूथ मसल्स सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं और ये टोटल इनवॉलेंट्री होती हैं, इन पे हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता। तो इस बात को लिख लीजिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कार्डियक मसल्स की। तो these are the muscles present in the heart, ये मैं आपको डिस्कस कर ही चुका हूं कि कार्डियक मसल heart में पाई जाती हैं। और सबसे मुख्य बात जो मैंने अंडरलाइन करके आपको बताई है, ये दो काम कराती है। एक तो heart का जो पंपिंग फंक्शन है, heart हमारा पंप की तरह काम करता है, ब्लड को फेंकने का काम करता है, तो पंपिंग सिस्टम में यही रेस्पॉन्सिबल होती है, यही जरूरी होती है। और दूसरा कार्डियक इम्पल्सिस को फैलाना, कार्डियक इम्पल्सिस को इम्पल्सिस को फैलाना, heart के अंदर प्रोवाइड कराना, ये इसका काम होता है। तो conduction of cardiac impulse, SA node, AV node, इनसे द्वारा निकलने वाली जो इम्पल्सेस हैं उनको पूरे मायोकार्डियम में फैलाना, ये इसका वर्क होता है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, अब हम आते हैं नेक्स्ट अगली लेयर जिसका नाम है एंडोकार्डियम। तो एंडोकार्डियम अंदरूनी लेयर होती है, सबसे अंदर वाली लेयर होती है।
It is the innermost layer of the heart. तो सामने लिख भी रहा है, ये सबसे इनर लेयर होती है और it is made up of single layer of squamous epithelium tissue. याद रखिएगा ये लेयर सिंगल लेयर से मिलकर के बनी हुई होती है जिसका नाम है स्क्वैमस एपिथेलियम टिश्यू। नोट कर लीजिए इस बात को, सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम टिश्यू से मिलकर के ये बनी हुई होती है। ठीक है, तो मैं समझता हूं आपको लेयर्स क्लियर हो गई। तो चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे heart के चैम्बर्स के बारे में। heart के अंदर चार कमरे होते हैं, याद रखिएगा चैम्बर्स मीन्स आप कमरे कह सकते हैं। तो heart के अंदर चार चैम्बर होते हैं जहां पर blood फ्लो करता है। तो चार चैम्बर जिनमें से दो होते हैं एट्रियम्स, याद रखिएगा दो होते हैं एट्रियम्स और दो होते हैं वेंट्रिकल्स। फिर से याद करिए, दो होते हैं atrium, दो होते हैं वेंट्रिकल्स। राइट साइड में दो होते हैं, लेफ्ट साइड में दो होते हैं। राइट साइड में right atrium, right ventricle, left side में लेफ्ट atrium, left ventricle. आप नीचे डायग्राम में देख भी सकते हैं, मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है। राइट साइड में right atrium, right ventricle, left side में लेफ्ट atrium, left ventricle, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे एक एक करके इन चैम्बर्स के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे right atrium के बारे में। Right atrium एक ऐसा चैम्बर है heart का जिसमें डीऑक्सीजनेटेड blood आता है। लिख लो इस बात को, right atrium के अंदर डीऑक्सीजनेटेड blood आता है या ये रिसीव करता है डीऑक्सीजनेटेड blood को। ठीक है, एवरेज इसकी थिकनेस की अगर हम बात करें तो एवरेज इसकी जो मोटाई होती है, थिकनेस होती है, वो दो से तीन एम एम की होती है। कितनी होती है? दो से तीन एम एम की। इसका कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है इनकी थिकनेस के ऊपर, तो गौर दे के सुनिएगा किस चैम्बर की कितनी थिकनेस होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अगला आता है right ventricle. Right atrium के जस्ट नीचे की तरफ जो चैम्बर पाया जाता है उसे हम right ventricle कहते हैं, और right ventricle ये right atrium के जस्ट नीचे होता है, ये मैंने आपको बता ही दिया, ये लिख भी रहा है सामने। और ये भी right atrium की तरह ही डीऑक्सीजनेटेड blood को ग्रहण करता है, रिसीव करता है। कहां से रिसीव करता है? Right atrium से। ठीक है, उसके बाद में इसकी थिकनेस अगर देखें तो इसकी थिकनेस सेम होती है right atrium की तरह, दो से लेकर के तीन एम एम। कितनी? टू टू थ्री एम एम। चलिए नेक्स्ट, अब हम डिस्कस करते हैं लेफ्ट atrium के बारे में। तो लेफ्ट atrium ये रिसीव करता है oxygenated blood को, याद रखिएगा it receive oxygenated blood from the lungs. Lungs से, कहां से? lungs से ये blood को रिसीव करता है, और जो blood रिसीव करता है वो होता है oxygenated blood. याद रखिएगा oxygen युक्त blood.
जिसके अंदर ज़्यादा मात्रा में oxygen होती है, carbon dioxide की मात्रा कम होती है, उसे हम oxygenated blood कहते हैं। ठीक है, तो इसको रिसीव करता है ये lungs से चार पल्मोनरी वेन्स के द्वारा, फोर पल्मोनरी वेन्स के द्वारा ये लेफ्ट atrium के अंदर ब्लड आता है। ठीक है, फिर इसकी थिकनेस की बात करें तो इसकी थिकनेस टू टू थ्री एम एम, दो से तीन एम एम होती है। ठीक है, फिर आता है left ventricle, most important ventricle है ये, मोस्ट इंपोर्टेंट चैम्बर है, क्योंकि यहीं से हमारे पूरे शरीर में ब्लड बहता है, पूरे शरीर में ब्लड जाता है। ठीक है, तो थिकेस्ट चैम्बर होता है, पूरे heart का सबसे मोटा chamber, thickest chamber of the heart अगर कोई पूछता है तो उसका आंसर होगा लेफ्ट ventricle. ठीक है, it is present below the left atrium, ये लेफ्ट atrium के नीचे की तरफ होता है। And it receive oxygenated blood from left atrium, left atrium से oxygenated blood को ये रिसीव करता है। और इसकी थिकनेस मैंने अभी बताया सबसे मोटा होता है, ये सबसे थिक होता है, तो इसकी जो मोटाई है वो 10 से लेकर के 15 mm होती है। कितनी होती है? 10 से लेकर के 15। इस बात को आप नोट कर लीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करने वाले हैं वाल्व्स ऑफ heart के बारे में। अब हम किसके बारे में बात करेंगे? heart के वाल्व्स के बारे में। heart के अंदर जैसे चार चैम्बर होते हैं, उसी प्रकार heart के अंदर चार वाल्व भी प्रेजेंट होते हैं। तो वो चार वाल्व कौन कौन से हैं याद करिए। सबसे पहला होता है Tricuspid Valve, दूसरा होता है बाइकस्पिड वाल्व, तीसरा होता है Pulmonary Valve और चौथा होता है Aortic Valve. कई बार क्वेश्चन आता है इनसे, तो दोबारा से याद करिए। सबसे पहला होता है Tricuspid Valve, दूसरा होता है बाइकस्पिड वाल्व, तीसरा होता है पल्मोनरी और चौथा होता है अयोटिक। ये वाल्व क्या है? वाल्व ऐसी संरचनाएं, ऐसी स्ट्रक्चर्स होती हैं जो बैक फ्लो को रोकती हैं। किसे रोकती हैं? बैक फ्लो को। बताऊंगा अभी कैसे। जैसे Tricuspid Valve पाया जाता है right atrium और right ventricle के बीच में, right atrium और right ventricle के बीच में। ठीक है, तो right atrium से जब blood ventricle में आ जाता है तो उस समय फिर वापस वो लौट करके कभी भी right ventricle से right atrium में ब्लड नहीं जाता, क्योंकि ट्राइकस्पिड इस बात को प्रिवेंट करता है, इस बैक फ्लो को प्रिवेंट करता है। ठीक है, फिर बात आती है बाइकस्पिड वाल्व की। तो बाइकस्पिड वाल्व कहाँ होता है? तो बाइकस्पिड वाल्व पाया जाता है लेफ्ट atrium और लेफ्ट ventricle के बीच में। कहाँ पाया जाता है बाइकस्पिड वाल्व? बाइकस्पिड वाल्व पाया जाता है लेफ्ट atrium और लेफ्ट ventricle के बीच में, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट Pulmonary Valve. ये Pulmonary Valve कहाँ पाया जाता है? Pulmonary Valve पाया जाता है पल्मोनरी आर्टरी के ऊपर, यानी पल्मोनरी आर्टरी जहां राइट साइड में right ventricle में खुलती है, वहां के वहां पर उसकी ओपनिंग पर ये पाया जाता है। और Aortic Valve पाया जाता है at the opening of aorta, aorta की ओपनिंग में जो कि लेफ्ट साइड में लेफ्ट ventricle में खुलती है। ठीक है, अब एक तरह से क्वेश्चन और आता है कि जो वाल्व हैं, जो हमारे heart के वाल्व हैं, उनके अदर नेम भी होते हैं। तो जो Tricuspid Valve है, कौन सा वाल्व? Tricuspid Valve, उसको हम राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के नाम से भी जानते हैं। इस बात को नोट कर लीजिए कि जो Tricuspid Valve होता है उसे हम राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व कहते हैं, क्योंकि ये right atrium और right ventricle के बीच में पाया जाता है। बाइकस्पिड वाल्व को हम लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व कहते हैं, क्योंकि ये एट्रियम और वेंट्रिकल लेफ्ट साइड में पाया जाता है उसके बीच में। और पल्मोनरी वाल्व और एओर्टिक वाल्व को हम सेमी ल्यूनार वाल्व कहते हैं। क्या कहते हैं? सेमी ल्यूनार वाल्व, याद रहेगा। अब हम बात करते हैं कि जो मैंने शुरुआत में आपसे कहा था कि दो चीज़ें ऐसी हैं जो heart के अंदर पाई जाती हैं, तो वो दो चीज़ें हैं, एक तो उसके बॉर्डर और एक उसकी सरफेस। तो heart के अंदर याद रखिएगा चार बॉर्डर होते हैं। कितने? चार बॉर्डर होते हैं और तीन सरफेस होती हैं। लिख लो इस चीज़ को। तो तीन सरफेस कौन कौन सी हैं? एक होती है पल्मोनरी सरफेस, एक होती है डायफ्रामेटिक सरफेस और एक सरफेस होती है इंटरकोस्टल सरफेस। तो तीन सरफेस क्लियर हो गई, नाम से क्लियर हो रहा है, इंटरकोस्टल इंटरकोस्टल मसल्स के पास में, डायफ्रामेटिक डायफ्रामेटिक की तरफ और पल्मोनरी सरफेस lungs के पास में होने की वजह से ये सरफेस कही जाती है पल्मोनरी सरफेस। ठीक है, और चार बॉर्डर कौन से हैं heart के? चार बॉर्डर हैं, पहला राइट बॉर्डर, दूसरा left border, superior border and inferior border. तो ये चारों बॉर्डर होते हैं left, right, superior and inferior. तो ये टोटल स्पेसिफिकेशन, टोटल फीचर्स हमने heart के बारे में पढ़ लिए। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे channel Mini Attempt e Classes को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे रेगुलर नोटिफिकेशन जो मैं आपके लिए वीडियो डालता हूं वो आपको तुरंत मिल जाए, तुरंत आपकी स्क्रीन पर आ जाए। Thank you very much.
Medical से रिलेटेड अच्छे अच्छे lectures पाने के लिए हमारे चैनल मिनी अटेम्प्ट्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।